देखो यह expenditure है, raw material दिया है, 56,000 का, fuel, electric power, wages, repairs, carriage, invert, देखो यह सब expenses दिया है न, rent, factory, tax and insurance, factory, depreciation on machines, आगे देखो क्या दिया है, prepare a cost sheet for the year, showing cost per unit of each item, देखो cost per unit निकालने बोला है, of each item, प्रतेक मद की प्रती इकाई लागत तथा, उत्पादन की कुल लागत दर्शाई गई हो, total cost of the production, और यहां पर देखो, निर्मे दिकाईयां करके दिया है, units manufactured, दिख रहा हैं सबको, units manufactured, सबसे पहला काम आपके question में, cost sheet में यह रहेगा, कि आपको देखना है, कि उसमें units दिया है कि नहीं, अगर units दिया है, तो आपको डूढ़ना है उसमें, कि कितना है, जैसे उसमें देखो, यह देखो, यह 40,000 दिख रहा है, units manufactured, तो देखो कैसे बनाते हैं, देखो, cost sheet लिखेंगे सबसे पहले, साथ साथ बनाते चलो सब, cost sheet यहां फिर statement of cost भी लिख सकते हैं, for the year, कौन से year की है, question में भी दिया नहीं है year, वैसे next उसमें questions में दिया रहेगा, तो यह जिस भी साल की दियोगी, output लिखना है, मतलब यह देखो, निर्मे देखाईया, output कितना है अपना, 40,000 units, ठीक, फिर आप लोग statement बनाएंगे, पर्तिकुलर बनाना और अमांट, एक टोटल कोस्ट और एक कोस्ट पर उनित का, यहां पर टोटल कोस्ट लिखेंगे अपन, और यहां पर कोस्ट पर उनित, समझ में आ रहा है सबको, cost per unit मतलब प्रतिकाई और total cost में लिखना आप लोग कुलागर यहाँ पर particular में लिखना विवनर्ट pro forma follow करेंगे pro forma के according सबसे पहले हमको चाहिए रहता है इस देखो raw material मैं तिक करते जा रही हूँ ना उसमें आप देखते जाना तो लिखो सबसे पहले raw material कितना दिया है 56,000 थिक फिर देखो और क्या दिया है इसमें यह देखो carriage inward raw material में add करेंगे carriage inward देखो first class है first question है इसलिए साथ साथ बनाते चलो 4000 आएगा तो 56,000 प्लस 4000 यह हो जाएगा अपका 60,000 है ना यह हो गया cost of raw material consumed प्रत्यक्ष सामगरी एड करेंगे process and general wages तो आएगा अपना prime cost मूल लागत total करो कितना आ रहा है 1,86,000 और साथ साथ अब देखो cost per unit दिया है तो 60,000 को divide करोगे किसे 40,000 से क्योंकि हमारे पास units कितने हैं देखो 40,000 units है तो 60,000 divided by 40,000 करो कितना आ रहा है 1.50 same 1,26,000 को divide करेंगे 40,000 से तो आएगा आपका 3.15 total करेंगे तो भी वही आएगा या फिर 1,86,000 को direct divide करेंगे 40,000 से तो आएगा 4.65 तेखो prime cost के बाद क्या add करते हैं अपन? factory overheads या फिर work overheads कहार खाना उपर ही भी है ना factory overheads या फिर आप work overheads भी बोल सकते हैं तो इसमें देखो क्या क्या आ रहा है? starting से देखते चलना देखो highlight करते चल भी यह देखो fuel fuel के बाद देखो क्या दिया है? electric power ठीक है यह मजदूरी वाला हो गया था? repairs carriage inward हमेशा याद रखना raw material consumed में जाएगा हमेशा carriage inward outward होगा तो factory में जाएगा light and water office salary office वाले में जाएगा administrative के बाद भी देखो office लिखा है तो यह भी office में जाएगा फिर देखो rent दिया है bracket में लिखा है factory इसलिए factory में आ रहा है tax and insurance में भी देखो factory दिया है इसलिए factory में लिखेंगे depreciation on machine दिया है advertisement हमेशा sales and advertisement में जाएगा तो बाकी sales agent advertisement क्या रिजॉंस यह sales and distribution में जाएगा तो चलो इसमें add करते जाओं देखो मैं सबका वह highlight कर दियू ना fuel लिखो कितना है fuel का amount 14,000 electric power लिखो 2800 पर लिखेंगे repairs 4800 light and water 800 फिर rent क्लिको ब्राकेट में लिखना factory नहीं लिखना है इसमें आप लोग तो question में दिया है 4000 tax and insurance loan यह हो गया 800 depreciation on machine load 4800 चलो total करके बताओ मैं को पूरे का माम 2,18,000 आ रहा है 2,18,000 यह add करना न प्राइम कोस्ट को add करना है इन सब में तो प्राइम कोस्ट के बाद जब factory overheads add करते हैं तो वह हो जाता है अपना work cost यह फिर factory cost भी बोल सकते हैं कार खाना लागत total करना 2,18,000 और सबका per unit निकालना है 14,000 को divide करेंगी किस से 40,000 से कितना आ रहा है 0.35 फिर 2800 को divide करोगे तो 0.07 आएगा 4800 को divide करोगे तो 0.12 800 को divide करोगे तो 0.02 फिर 4000 को करोगे तो 0.10 0.02 और 4800 का हैगा 0.12 यह सारे cost एड करना इसमें 5.455 यहां तक कोई doubt है तो पूछो यहोगा प्राइम कॉस्ट यहोगा आपका प्यक्टर कॉस्ट नोट किया सबने नोट किया सबने ओफिस सेलरी हो गया और यह हो गया आपका एक administrative expenses office का है न यह देखा 14,000 और यह 10,000 देखा सबको highlight के है मैंने टोटल करोगे 2,42,000 आएगा चलो इसको divide करो 14 को तो यह देखा 0.35 और यह देखा 0.25 टोटल करोगे तो 6.0 office overhead में जब यह एड हो जाएगा तो यही office cost होगी और इसमें क्या बोलते हैं finished goods वगरा तो कुछ भी नहीं दिया है तो यही अपनी हो जाएगी cost of production इसमें आप आड कर देंगे अपन selling and distribution cost इसमें देको first दिया है salary to sales agent carriage on sales और एक और point दिया होगा क्या अद्वर्टेज्मेंट दिया देखो यह तीन green से देखो highlight किया जो green से highlighted है वो selling वाले इसमें blue से highlight वाले office और जो मैंने yellow से highlight है वो factory वाले तो करो advertisement कितना advertisement का amount 1000 salaries to sales agent है 1600 carriage on sales है 400 total करो यह आएगा आपका 2,45,000 इसको divide करते चलो 4000 से तो आएगा 0.03 0.04 यह अगा 0.01 total करेंगे तो 6.13 तो यह आगे आपका cost total cost है ना cost of sales यह फिर total cost इसको double line से close कर देना यह इस मैंने है ना वेको यह प्रोफॉर्मा हमने कल discuss किया था तो जैसे यह वाला portion देखों कहां तक के यह raw material तक के और direct raw material यह वाला portion इसको कुछ parts में डिवाइट कर रही हूं फिर देखो direct wages जहां से add होता है उसमें क्या है सिर्फ prime cost फिर factory overheads एड होते हैं यहां तक तो यह first portion यह second portion हो गया यह third portion और office में यह office cost एड हो रही है यह fourth और यह finished goods से लेकर यहां तक यह fifth में और इसको sixth पर ठीक है अब इनकी working note देखों सबके book में हैं जिनके पास book नहीं है वो समझों यह points याद होना बहुत जरूरी है नहीं तो अब questions नहीं बनेंगे यह देखों यह यह prime cost दिख रहा है आप लोगों को first मूल लागत है ना तो इसका formula देखो क्या लिखा है prime cost कैसे निकलता है direct material में जब direct wages add होते हैं और plus direct expenses ठीक है तो यह याद रखना है आपको प्लस देखो simple calculation of raw material consume कैसे करने है opening stock of raw material है तो ठीक नहीं है तो रहने दिना यह देखो opening stock फिर purchase फिर देखो carriage inward मैंने अभी इस question में carriage inward add किया था और carriage inward नहीं है तो क्या दिया रहेगा right और उसके बाद अप लोग minus करेंगे closing stock of raw material तबाएगा आपका raw material consume अगर exam में इसको tough करना होगा question को तो वो क्या करेगा यह देखो opening stock दिया नीचे purchase दिया carriage inward भी दिया यह देखो कुछ और expenses भी डालेगा और try and custom direct expenses on material फिर less में देखो क्या किया closing stock के साथ यह cost of material sold देखो material material से regarding सब सब material से regarding है तो cost of material sold है वो भी minus अब यह right side पर देखो material return to suppliers अगर हम वापस कर रहे है वो भी abnormal waste हो रहा है material का वो भी minus होगा अगर हम sale of waste and scrap करें तो आपको ध्यान देना है कौनसा sale of waste or scrap है हमेशा यह material से regarding है इसलिए आया है अब देखो नीची लागत लिखांकन cost accounting standard मानक्षे में यह लेक क्या ग्या है कि इस पश्चता की ड्रिस्ती से प्रतिक सामगरी को उप्युक्त शिशकों में वर्गी करत करना चाहिए यह देखो यह इसका division है और यह सिर्फ theory portion है है अपना काम यहां तक है आ रहा है समझ में मैं आपको जो शो कर रही हूं इस प्रस्ट पार्ट जो मैंने इसको फर्स्ट पोर्शन में डिवाइड किया था इसको इसमें देखो लेस में क्या क्या डाला है डिफेक्टिव मटेरियल भी डाला है रैसीड्यू भी डाला तो आप लोग पूरी लिस्ट रेडी करेंगे न एक साथ जो भी माइनस का है जैसे सब्स यह दोनों माइनस में तो यह दो भी एड करेंगे प्लस इसमें जो नीचे भी दिया है मैंने अभी बताया वो भी माइन किसी को स्क्रीन चॉट लेना है तो ले सकते हो नहीं तो बुक में भी दिया हूँ है बहुत अच्छे से नेक्स देखो कि यह देखो यह जो प्राइन कॉस्ट आती है यह उसका पार्ट है यह वाला स्रिफ प्राइन कॉस्ट का पार्ट है क्या आता है raw material जब consumed अपन एड करते हैं तो यहां तो direct wages यह लेबर लिखेंगे यहां फिर direct expenses ठीक अब उसके बाद जब उसमें पन क्या एड करते है factory expenses यहां फिर factory overhead तो अब देखो इसमें यह यह कार खाना उपर ही वे दिख रहे हैं में वे शामिल किये जाते हैं तो यह प्रोफॉर्मा में नहीं दिया था पूरी लिस्ट तो फैक्ट्री ओवरेट्स अब देखो यहां पर indirect wages दिया है तो वह आएगा किसमें फाक्ट्री में और अगर direct होता तो वह किसमें आता प्राइम कॉस्स में देखो रैंट रेट्स टैक्स अन इंशुरेंस और फैक्ट्री दिया है फ्यूल और फैक्ट्री लूज टूल्स देखो अब सैलरी और फैक्ट्री मैनेजर आएगा तो इसको ओफिस में मट डालना गलती से भी अब देखो डारेक्टर की एमुनरेशन यह मत सोचना कि यह ओफिस का काम है नहीं नेक्स देखो फैक्ट्री बिल्डिंग फैक्ट्री से रिगार्डिंग जो भी है प्रोड़क्टिव एसेट्स का रेंट इस्टोर एक्सपेंसेज यह सब फैक्ट्री में पेयोप हॉलिडेज ड्रॉइंग ओफिस एक इसके नाम में ओफिस लिखा है तो स्टुडेंट्स क्या करते हैं इसको ओफिस ओफिस ओवरेड में डाल जोते हैं नहीं इसमें आएगा फैक्ट्री ओवरेड में देखो हॉलेज नेक्स देखो लाबरेटरी एंड रिसर्च इक्सपेंसेज यह सब फैक्ट्री में रिमुवल ऑफ ओवरबर्डन रेक्टिफिकेशन कांटीन एक्सपेंसेज बोनस तु इंप्लोईज इस सब सुपर्वीजन इंस्पेक्शन एक्सपेंसेज ऑफ क्वालिटी कंट्रोल यह को यह पूरी की होगी नहीं कि हैं बुक में यह बहुत अच्छे से याद रखनी है आपको बहुत अच्छे से क्योंकि अब जो यूनिट 3 में आप लोग टॉपिक बढ़ रहे हैं वो सेम 4 में भी कंट्रीनी होगा और फाइफ में नेक्स देखो यह देखो यह प्राइम कॉस्स दिया है नीचे देखो फिर उसमें फेक्ट्री एक्स پेंसेज यह वाले फेक्ट्री एक्सपेंसे ने यह जो भी लिखिया करना है work in progress of opening stock, closing stock minus करेंगे और sale of scrap, sale of scrap raw material में भी आता है पर आप लोग देखना वहां पर off material लिखा होगा, इसमें नहीं लिखा है, सिर्फ sale of scrap है तो वो factory वाले में और उसकी बाद के आज आता है work or factory cost, यहां तक clear है?